शिपुरी के ग्राम खूपतपुरा मजरा में आई दिन दबंग मारपीट करते रहते हैं वही एक मामला सामने आया है जिसमें घर में खुसकर एक राय होकर मारपीट कर दी वहीं घर में रखे नगदी और जमीन के कागसात भी ले गए बाहर जाते समय मोटर साइकल को भी शित जातव पुषपेंदर पुत्र मान सिंग जातव ममता पत्नी मान सिंग जातव सोनम पत्नी ज्यांचन जातव द्वारा एक राय होकर मेरी और मेरे पुत्र बंसी और पत्नी कामता इवं पुत्री पुजा की मारपीट लाठी सरिया लाग घूसों से कर दी जिसकी बात कमरे का ताला तोड़कर धर में रखे 50,000 रुपए उठा कर ले गए और नोटिसाइगल की भी तोड़ फोड़ कर दी। वहीं समीन के काग्ज़स भी उठा कर ले गए हैं। सराम सिवक ने बताया कि पुलस ने 151 की धारा में केस सर्च कर लिया है। वहीं आरोपियों के विरोद कोई कठोर कारवाई नहीं की गई है। पुरा मामला जमीन गुर्देव के नाम है। मेरा लड़का है। आँ पुछ नहीं कोई सनवाई नहीं करते हैं। प्रताव रहता है। पुलस नहीं जो कहती है का हम क्या करें। पतवारी खुलवा जाओ तेसिंदार खुलवाजा। परवारी आया था परवारी फुब्पैसा दे वाकि बगाती यह था पुलिस पुलिस जो कहती है कि में हमारे पास में मताओ और नाम तुमारे लिए बंद कर देंगे दोनों पॉंटे को जेल बेदेंगे मिनके हमाई यह जमीन हो हमें यह जेल बेदोंगे जो हमारा अद्कार है उनके सावया सानाइए मिनके तो हमाई जमी जतवादो और निफ्ट वादो मिनके अच्छी बात है आप ने इसमें जिक्रिक विजाए कि आपको भी जेल बेज़ दिया वहाद एक सव इसक्यार में जाता आप किस ने बेजाता है जे पांडेजी सहर है और जोसी सहर बोनते हैं उनने बंद कर दी है हमारे लिए एक सिंग्चार में अलाहिदा राओ मुवान दौरी से गेट फे चुड़ा के कोई बात सीध नहीं है और हमारे लिए दोनों को पकरके काली गलोश करके बंद कर दी है वामें कुठी में और डागेख टोड़ हैं आमारे थे और कागाज भेड से कागाज भेड उठाला और 40 सारवगे याथे बेड और पर दगालाए और काड़क भेड बेड मा। अभी गर में जा नहीं पा रहा हैं तो अभी तो दिन से जेल नहीं पा रहा हैं। हम जे चाट है काम अपरे गर रहा है और सांती पूड रहा है